अब बात करते हैं वेलिंग और बेटिंग की।
ये क्या होते हैं मैम?
अगर वेलिंग की बात करें तो ये उन फिशिंग ईमेल्स पर लागू होता है जो किसी संगठन के वरिष्ठ अधिकारी को भेजी जाती हैं, जिनके मातहत कई लोग काम करते हैं। इस तरह से एक घुसपैठिया किसी संगठन की जरूरी जानकारी हासिल कर लेता है और समझ जाता है कि अपने फायदे के लिए संगठन से कैसे छेड़छाड़ की जा सकती है। इसके बाद बेटिंग है। बेटिंग एक दूसरा तरीका है जिसके जरिए हमलावर किसी इंसान या संगठन को फंसाने के लिए वस्तु या सामान देने का वादा करता है। वो उपयोगकर्ता को मुफ्त में संगीत या फिल्म डाउनलोड करने का प्रस्ताव दे सकता है, पर इससे पहले आपको कुछ साइट पर अपना लॉगिन विवरण देने के लिए कहेगा। इन विवरणों के जरिए बाद में धोखाधड़ी की जाती है। कुछ ऐसे मामले मिले हैं जहां इस तरह के लोग अक्सर आने जाने वाले रास्तों पर पेन ड्राइव फेंक देते हैं। कुछ मासूम लोग इन्हें उठा लेते हैं और इनमें संग्रहीत एप्लीकेशन को अपने सिस्टम में चलाना चाहते हैं। पर अक्सर इस तरह के उपकरणों में मैलिशियस सॉफ्टवेयर रहते हैं, जिनका मकसद व्यक्तिगत सिस्टम में घुसकर डेटा चोरी करना होता है। हमने कई बार देखा है कि किसी पेट्रोल पंप या दूसरे सामाजिक केंद्रों पर पेन ड्राइव मुफ्त में बांटी जाती हैं, जिनमें बांटने वाली कंपनी के विज्ञापन भरे होते हैं। अगर तुम ऐसी कोई पेन ड्राइव इस्तेमाल करते हो तो इसकी जांच जरूर कर लो कि अंदर संग्रहीत प्रोग्राम्स खतरनाक ना हो। इनका मकसद नेट पर किसी के निजी डेटा में सेंध लगाना है। ज्यादातर मामलों में इनमें मैलिशियस चीजें होती हैं जो हमारे कंप्यूटर को खराब कर देती हैं। वैसे तो इन पेन ड्राइव्स का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, पर अगर करना हो तो पहले किसी भरोसेमंद सिस्टम से इसे साफ कर लो।
तो नंदिता मैम, मुफ्त की पेन ड्राइव्स भी हमारे व्यक्तिगत सिस्टम के लिए खतरनाक हो सकती हैं ना?
हाँ राजेश, तुम्हें कुछ और भी बताती हूँ।